हेलो गाइस, स्वागत है हमारे चैनल Bsc education lectures में। हम पढ़ेंगे bsc 3rd year maths second paper unit fourth का चैप्टर 12। ठीक है, तो यहाँ पे हम आप लोग के लिए कुछ डेफिनेशन बता रहे हैं जो कि पेपर में पूछी जा सकती हैं, तो आप लोग ये डेफिनेशन याद कर लीजिएगा। ठीक है, जैसे कि 2 नंबर में पूछ लिया जाए तो आप लोग ये कर सकते हो। ठीक है, तो bsc 3rd year के और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाइए, क्रम से क्वेश्चन सॉल्व करवाए गए हैं यूनिट बाय यूनिट। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियोस पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें। सबसे पहले चलते हैं prithakkrit samuchhay क्या कहलाता है ये देखते हैं। ठीक है, तो माना एक्स डी एक क्या है, दूरिक समष्टि है तथा ए बी सबसेट है क्या का एक्स का, तथा ए तथा बी prithakkrit कहलाते हैं। जैसे कि एक्स डी कोई दूरिक समष्टि है, ठीक है, ए बी यदि कहे कि सबसेट हो एक्स के, तो यहाँ पे अपन के ए और बी क्या कहलाएँगे, prithakkrit कहलाएँगे। ठीक है, यदि A common B not is equal to phi, यानी कि ए सर्व ए सर्वनिष्ठ बी नॉट क्या के बराबर है फाई के, तथा बी सर्वनिष्ठ ए नॉट में इज इक्वल टू फाइव, यानी कि इन दोनों को अपन कर सकते हैं। देखो इसकी वैल्यू भी फाइव आएगी और इसकी वैल्यू, चाहे तुम ए नॉट कर दो यहाँ पे या बी नॉट कर दो, ठीक है, दोनों कंडीशन में ये होता है अपना prithakkrit samuchhay. अब दूसरी पर आते हैं asambadhhta. अब asambadhhta क्या कहलाती है ये देखते हैं। माना एक्स डी एक दूरिक समष्टि है तथा, अब देखो asambadhhta किसे कहते हैं, माना एक्स डी क्या है, एक दूरिक समष्टि है तथा ए बी सर्वनिष्ठ नहीं सबसेट ऑफ एक्स यानी उप समुच्चय एक्स के, तो एक्स को क्या कहेंगे, संबद्ध समष्टि कहेंगे। देखो उसमें ए बी जब जो समु मतलब उप समुच्चय था यानी सबसेट था एक्स का, तो ए और बी क्या कहलाते, prithakkrit कहलाते थे। लेकिन अब यहाँ पे अपन को असंबद्ध कहलाना है, यानी तो असंबद्ध यहाँ पे क्या होगा, ए कहलाएगा असंबद्ध के, तो एक्स को क्या कहेंगे, असंबद्ध समष्टि। देखो ए और बी को क्या कहलाते, prithakkrit, तो इसको क्या कहेंगे, एक्स को asambadhhta। कब कहेंगे, यदि तीन कंडीशन अपनी लागू हो। ठीक है, ये आया समझ में, यानी कि जो ए और बी हो सबसेट हो एक्स का, तो एक्स को असंबद्ध समष्टि कहेंगे। यदि ए सर्वनिष्ठ बी यानी ए सर्वनिष्ठ यानी कि ए संघ बी, तो अब जो एक्स होगा एक्स को क्या कहेंगे, असंबद्ध समष्टि। यदि ए नॉट सर्वनिष्ठ B is equal to five, तो भी एक्स को क्या कहेंगे, असंबद्ध समष्टि। और यदि ए सर्वनिष्ठ बी नॉट, तो इसको भी इज इक्वल टू फाइव, इसको मतलब एक्स क्या होगा, असंबद्ध समष्टि। ठीक है, अब अथवा यह है समझ में, यदि संघ हो तब एक्स क्या होगा, असंबद्ध समष्टि, और यदि ए नॉट सर्वनिष्ठ बी होगा तब भी एक्स असंबद्ध समष्टि होगा, और ए सर्वनिष्ठ बी नॉट हो तब भी क्या होगा, एक्स असंबद्ध समष्टि। अब इसको अथवा इसको एक प्रकार से और समझ सकते हैं, एक एक डेफिनेशन और बताते हैं। ठीक है, एक्स को असंबद्ध समष्टि कहेंगे यदि एक्स का एक आरिक्त उचित उपसमुच्चय ए इस तरह हो कि यह विवृत की हो और संवृत भी हो। यहाँ पे भी लिखना है, ठीक है। कहने का मतलब क्या है कि x को असंबद्ध समष्टि कहेंगे यदि x का क्या हो, एक आरिक्त उचित उपसमुच्चय, यानी कि क्या x का उपसमुच्चय, यानी x सबसे, यानी कि a सबसेट का का हो, x का, ठीक है। किस प्रकार हो, इस तरह हो कि वह विवृत भी हो और संवृत भी हो, ठीक है, विवृत भी हो और संवृत भी हो, तो x को क्या कहेंगे, असंबद्ध समष्टि कहेंगे। अब चलते sambadhhta क्या कहलाती है, ये तो asambadhhta होगी, अब sambadhhta देखते हैं। कोई समष्टि एक्स डी संबद्ध कहलाती, कहलाती है यदि वह असंबद्ध ना हो। कॉमन सी बात है, यदि ये असंबद्ध जो है ये ना हो तो अपन उसको sambadhhta कह सकते हैं, ठीक है। तो ये थी अपनी asambadhhta, sambadhhta, prithakkrit samuchhay की डेफिनेशन। इसके आधार पर आगे क्वेश्चन सॉल्व करवाएंगे, जो कि एक प्रमेय है, जो कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। Thank you. ठीक है, यूनिट फोर्थ का चैप्टर ट्वेल्व ये कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। Thank you.